करनाल के मेरट रोड पर गाउं कालरम निवासी सेना के जवान कुसुम पाल को अग्यात वहन द्वारा टक्कर मार दी गई जिससे उसकी मोके पर हिमोध हो गई घटना की सूचना मिलते ही परीजन मोके पर पहुच गई इस घटना से गाउ में मातम चा गया है परिवार वालों ने बताया कि उन्हें सूचना मिली कि कुसुम पाल को अग्यात वहन द्वारा टक्कर मार दी गई है उन्होंने बताया कि कुसमपाल जो की पिछले साथ साल से सेना में कारी रथ था और उत्राखड में अपनी ड्यूटी दे रहा था इन दिनों वे छुटियों में घर आया हुआ था पुलिस ने मोके पर पहुँचकर आवश्य कारेवाही प्रारम कर दी गांवालों ने कुसमपाल को शहीत का दर्जा देने की भी मांगी है यहां हम आपको बता दे कि मेरट रोड हाथसों का कारण बनता ही जा रहा है क्योंकि इस पर यूपी से भी आवगमन बड़े बड़े वहनों का काफी संख्या में होता है जिससे आए दिन कोई ना कोई दुरगटना होती ही रहती है सरकार द्वारा में रोड को फोर लेन बनाने की बात की जाती है परंतु अभी तक बनाया नहीं गया है जिससे ग्रामिनों में जोश भी व्यापत है अच्छे जी तो कितनी गुमर थी क्या परिवार रहे है तीस के करीब थी पच्छी और थीस के बीच में एक चासाल का बच्चा है तो बड़ी दुखत गटनोई आज कून है मारने माला कैसे पता लगया बसाबी तक तो कोई साम नहीं आया बड़ा जाना कख्षी नहीं आज यह नगणा चोकर के बीच में हुआ करना लाते होते में ट्रोड़ बें क्या करवई की ज़री पूलिस को पता है तो कोई कारवाई मुझा है खलाग है निया कोई कारवाई है मारी तो मांगी यह बच्चे को इसको नहाए मिले जो इसका द बड़ाई मुझा था जाए तो मार के गया तो मुझा नहीं तक कोई वान का पता नहीं सुबहाई मेरे खल में साथ बर जी गठना होगी जो पता है वान है JBD banquets लाए है Incredible Marriage Palace Rajgarana and the finest banquet hall Jyoti Garden World class catering century air condition lush green lawns state-of-the-art lightning a perfect venue for wedding, launching and parties Rajgarana and Jyoti Garden of JBD banquets enterprise ऐसे ही लेटे स्क्रबरे पाने के लिए bell icon को ख्लिक करें हमारी चैनल को like, share and subscribe करें धन्यवारी